खूली मनाने के विशे में बहुत सारी कथाएं हमें पुराणों से मिलती हैं तो उनमें से एक कथा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं एक अन्य पराणिक कथा शिव और पार्वती से संबंदित है हिमालय पुत्री पार्वती चाती थी कि उनका विवाः भगवान शिव से हो जाए पर शिव जी अपनी तपस्या में लीन थे कामदेव पार्वती की सहायता को आए और उन्होंने अपना पुष्प बांड चलाया भगवान शिव की तपस्या भंग हो गई शिव जी को बड़ा क्रोध आया और उन्होंने अपनी तीसरी आँख खोल दी उनके क्रोध की जवाला में कामदेव भस्म हो गए तद पस्याद शिव जी ने पार्वती जी को देखा और पार्वती जी की अरादना सफल होई शिव जी ने उन्हें अपनी अरधांगनी की रूप में स्विकार कर लिया इस प्रकार इस कथा के अधार पर होली की अकनी में वासनात्मक आकर्शन को प्रतिकात्मक रूप से जला कर सच्चे प्रेम की विजय का उत्सव मनाया जाता है तो ये थी होली की एक पुराणिक कथा जो हमें पुराणों से मिलती है इस तरह की अनेक कथाएं सुनने के लिए हमारे चैनल प्रियांका सिंग ऑफिशेल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद